हम लोग यहाँ पर ए इक्वल्स टू कितना ले लेते हैं बच्चों, 26 ले ले। ऐसा जैसे हम लोग यहाँ पे 3 एग्जाम्पल ले, यहाँ पे नंबर 3 लेने वाले हैं तो 3 पर 3 27 होगा, 27 से जस्ट एक कम नंबर ले लिया जाए 26। क्या बच्चों 26। तो हम लोग देख रहे हैं कि जो 27 होगा वो 23, 3 पर 3 कितना होगा, 27 होगा, 27 26 से बड़ा होगा। तो अगर हम यहाँ पे बी थ्री ले लें और उस 3 पर 3 करके देखते हैं 27 है, तो उससे जस्ट एक कम ले लें एंड अगेन हम लोग यहाँ पे बी थ्री लिए हैं तो यहाँ पे 2 पर 3 लिख सकते हैं। तो क्या यहाँ पर ए से बड़ा हो जाएगा सी पर क्यूब, 26 से बड़ा हो पाएगा 2 पर 3 नहीं हो पाएगा, नॉट इम्प्लाई दैट। और भी एग्जाम्पल ले सकते हैं, अगर यहाँ पे 4 पर 3 ले लें तो 4 पर 3 क्या हो जाएगा बच्चों, 64, और 64 से जस्ट एक कम ले लेते हैं 63, 63 ले सकते हैं। अब एंड यहाँ पे 4 से बड़ा हो जाएगा 3 पर 3, 27 बड़ा हो जाएगा। लेकिन क्या हम लोग ए भी लिख सकते हैं कि इससे बड़ा हो जाएगा ए, 63 से क्या बड़ा होगा 3 पर 3, नहीं हो पाएगा। और भी एग्जाम्पल ले सकते हैं। अभी यहाँ पे 5 पर क्यूब लेंगे तो 5 पर क्यूब 125 होगा, 124 ले लेंगे। अगेन यहाँ पे कोई नंबर लेंगे तो छोटा है। इसका मतलब बहुत सारे नंबर्स के लिए, जैसे यहाँ पे ले लिया जाए 5 पर क्यूब, तो यहाँ 124 ले लेते हैं क्योंकि 125 होगा एंड अब ये 5 से बड़ा हो जाएगा, 2 पर 3 भी बड़ा है 5 पर, तो क्या 124 से बड़ा हो जाएगा 2 पर 8, नहीं हो पाएगा, नॉट इम्प्लाई कि 124 से बड़ा हो जाए 2 पर 3। इसका मतलब बहुत सारे ऐसे एग्जाम्पल होंगे जिसमें इस इनइक्वलिटी को होल्ड नहीं करेगा, इसलिए यह ट्रांजिटिव भी नहीं होगा। इसका मतलब न तो सिमेट्रिक है, न तो रिफ्लेक्सिव है और न ही ट्रांजिटिव है, तीनों रिलेशन नहीं है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं कौन सा बच्चों, क्वेश्चन नंबर 6। कौन सा क्वेश्चन नंबर 6, क्या गिवन है question number 6, so that the relation R in the set A equals to given है 1 2 3, given by R equals to R equals to 1 comma 2 and 2 comma 1 is symmetric but not reflexive और ट्रांजिटिव। क्या है बच्चों, सिमेट्रिक है लेकिन रिफ्लेक्सिव और ट्रांजिटिव नहीं है। तो फॉर सिमेट्रिक के लिए क्या लिखते हैं हम लोग, क्या लिखेंगे बच्चों, X R Y imply that Y R X. तो वन कामा टू अगर गिवन है तो यहाँ टू कामा वन भी तो गिवन है, वन कामा टू और टू कामा वन दोनों गिवन है। इसका मतलब ये X R Y imply that Y R X को सेटिस्फाइड कर रहा है, इसका मतलब ये सिमेट्रिक है बी फॉर रिफ्लेक्सिव। क्या बच्चों, फॉर रिफ्लेक्सिव। तो हम लोग पहले ही पढ़ चुके हैं, अगर किसी रिलेशन को रिफ्लेक्सिव होना हो और वह वन टू थ्री पर डिफाइंड हो तो उस रिलेशन में वन वन टू टू और थ्री थ्री का होना नेसेसरी है। One one two two and three three का होना क्या है बच्चों, नेसेसरी है, बिलोंग्स टू आर। क्या इनमें से कोई भी एलिमेंट इस रिलेशन में प्रेजेंट है? नहीं है। इनमें से कोई भी एलिमेंट जब इस रिलेशन में नहीं होगा तो कहेंगे not belongs to R, relation से बिलोंग करना नहीं रहा है इसलिए रिफ्लेक्सिव नहीं होगा। और फॉर ट्रांजिटिव रिलेशन क्या लिखेंगे बच्चों, for transitive relation, transitive relation के लिए लिखते हैं हम लोग X R Y and Y R Z imply that X R Z, X R Z. इसका मतलब जो one comma two and two comma one and two comma one imply that ये टू और टू इंटरमीडिएट हट जाएगा, वन कामा वन आना चाहिए। क्या आना चाहिए बच्चों, वन। क्या वन कामा वन इसमें प्रेजेंट है? One comma one not belongs to R, R से बिलोंग नहीं कर रहा है, इसलिए ट्रांजिटिव रिलेशन भी नहीं होगा। इसका मतलब न तो रिफ्लेक्सिव है, न तो सिमेट्रिक है और न ही ट्रांजिटिव है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन। कौन सा बच्चों, क्वेश्चन नंबर सेवन क्या गिवन है? क्वेश्चन नंबर सेवन गिवन है बच्चों, so that the relation R in the set A of all the book in the library of a college given by R equals to, R equals to given है बच्चों X Y such that X and Y have the same number of pages, X and Y have the same number of pages. तो इसका मतलब इनडायरेक्टली हमें गिवन है एक्स और वाई को पेज ही ले लेते हैं, कैपिटल एक्स और वाई को, R equals to X Y such that capital X equal to capital Y, जहां यह कैपिटल स्मॉल एक्स और वाई तो बुक्स है, लेकिन कैपिटल एक्स और कैपिटल वाई उनमें जो पेजेज है वे है। ये जूम कर लिया जाए, let capital where capital X, solution में लिखते हैं where capital X capital Y number of pages, pages in small x and small y respectively. हम लोग अपनी तरफ से एज्यूम कर लिए स्मॉल एक्स बुक में जो पेज होंगे वो कैपिटल एक्स होंगे और जो स्मॉल वाई बुक में पेज होंगे कैपिटल वाई होंगे, क्योंकि गिवन है कि दोनों बुक्स में नंबर ऑफ पेजेस सेम होंगे। क्या बच्चों नंबर, इसका मतलब x equal to y given है। तो फॉर रिफ्लेक्सिव रिलेशन क्या लिखेंगे, फॉर रिफ्लेक्सिव रिलेशन क्या लिखेंगे बच्चों हम लोग, X R Y imply that X R X होना चाहिए, एक्स आर एक्स। तो कह दिए एक्स में और वाई में बुक को, ए, पेज बराबर होंगे, इसका मतलब एक्स इक्वल्स टू एक्स होगा। स्मॉल एक्स और स्मॉल वाई बुक में पेज की नंबर इक्वल होने का मतलब एक्स और एक्स में तो ऑलवेज होगा, एक ही बुक में तो पेज का नंबर ऑलवेज सेम होगा। अगर एक्स और वाई दो बुकों में नंबर ऑफ पेज इक्वल है तो क्या एक्स और एक्स एक ही बुक में नंबर ऑफ पेज इक्वल नहीं होगा, ऑलवेज होगा। इसका मतलब ये रिफ्लेक्सिव होगा। बी फॉर सिमेट्रिक रिलेशन, किसके लिए बच्चों, फॉर सिमेट्रिक रिलेशन हम लोग जानते हैं क्या होता है, X R Y imply that Y R X. तो कहे number of page in X book equal to number of page in to Y book equal to number of page in Y book equal to number of page in X books, ये भी इक्वल होगा। क्यों, अगर एक्स इक्वल टू वाई तो वाई इक्वल टू एक्स तो लिख ही सकते हैं। इसका मतलब ये कौन सा रिलेशन होगा, सिमेट्रिक भी होगा। फॉर ट्रांजिटिव रिलेशन, किसके लिए बच्चों, for transitive relation, transitive relation के लिए हम लोग क्या करेंगे, X R Y, X R Y and Y R Z imply that X R Z, X R Y and Y R Z equals to X R Z. तो अगर कह दिया जाए कि एक्स बुक में number of page Y book में नंबर ऑफ पेज के इक्वल है एंड वाई बुक में number of page Z book में नंबर ऑफ पेज के इक्वल है, तो क्या हम लोग एक्स इक्वल टू जेड नहीं लिख सकते हैं? लिख सकते हैं। X equal to Y and Y equal to Z, तो एक्स इक्वल टू जेड हम लोग लिख सकते हैं। इसका मतलब ये ट्रांजिटिव भी होगा। क्या होगा? ट्रांजिटिव। रिफ्लेक्सिव भी होगा, सिमेट्रिक भी होगा और ट्रांजिटिव भी होगा। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर एट। कौन सा बच्चों? क्वेश्चन नंबर एट क्या गिवन है? क्वेश्चन नंबर एट गिवन है बच्चों, so that the relation R in set A equals to one two three four and five, one two three four and five given by R equals to, R equals to क्या गिवन है बच्चों? A B such that A minus B is even. A minus B is क्या है बच्चों? इवन।
Is equivalence relation. आगे दिया है कि so that all the element of one three five are related to each other and all the element of two four are related to each other. Hence it will be a reflexive relation. क्या बच्चों? रिफ्लेक्सिव रिलेशन होगा। क्यों? क्योंकि इक्वल का साइन ट्रू हो जाएगा। क्या बच्चों? ए इक्वल्स टू ए। अब हम लोग देखते हैं ट्रांजिटिव के लिए। क्या बच्चों? For transitive relation, transitive relation, transitive relation के लिए क्या लिखते हैं बच्चों हम लोग? For transitive relation X R Y and Y R Z imply that X R Z, X R Y and Y R Z imply that X R Z. इसका मतलब अगर हम लोग ए लिखें, ए से बड़ा बी एंड बी से बड़ा क्या बच्चों? सी हो, तो क्लियरली हम लोग कह सकते हैं कि ए से बड़ा क्या होगा? सी होगा। If B is greater than or equal to A and C is greater than or equal to B, then C जो होगा वह ए से बड़ा या उसके इक्वल होगा। इसका मतलब ये ट्रांजिटिव ही होगा। तो कौन कौन सा रिलेशन होगा बच्चों? सिमेट्रिक होगा, ट्रांजिटिव, लेकिन यह रिफ्लेक्सिव नहीं होगा, रिफ्लेक्सिव नहीं होगा। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव। कौन सा बच्चों? क्वेश्चन नंबर फाइव क्या गिवन है? क्वेश्चन नंबर फाइव गिवन है, check whether the relation R defined by R equals to, R equals to क्या गिवन है बच्चों? A B such that A is less than R equals to B पर क्यूब is reflexive, symmetric और ट्रांजिटिव। हमें चेक करना है कि यह रिफ्लेक्सिव, सिमेट्रिक या ट्रांजिटिव क्या होगा। तो क्या करेंगे? फॉर सिमेट्रिक रिलेशन, इसके लिए बच्चों फॉर सिमेट्रिक रिलेशन क्या होना चाहिए? सिमेट्रिक रिलेशन के लिए हमें होना चाहिए X R Y imply that Y R X, Y R X, X R Y क्या होना चाहिए बच्चों? वाई आर एक्स होना चाहिए। तो देखते हैं अगर कहा दिया जाए A is less than R equals to B पर क्यूब, क्या ए भी पॉसिबल होगा कि बी भी छोटा हो जाए ए पर क्यूब? ए और बी को आपस में इंटरचेंज कर दिए, बी को यहाँ पे लाए, ए को यहाँ पे, पावर अपने प्लेस पे बना रहा।
अगर ए से बड़ा हो बी पर क्यूब तो क्या बी से बड़ा हो जाए ए पर क्यूब, ये पॉसिबल है? टू से बड़ा है टेन पर क्यूब, इंप्लाई that क्या टेन को अगर हम इधर कर लें और टू को टेन के प्लेस पे कर दें तो क्या टू पर क्यूब ये तो एट ही होगा अभी, क्या टेन से बड़ा हो पाएगा? नहीं हो पाएगा। तो not imply that, इसका मतलब यह सिमेट्रिक नहीं है। फॉर रिफ्लेक्सिव रिलेशन, किसके लिए बच्चों? For reflexive relation. Reflexive relation के लिए क्या लिखेंगे? X R Y imply that X R X for all X. अब यहां पे कह दिया जाए कि A is less than B पर क्यूब, क्या हम लोग ए भी लिख सकते हैं? A is less than A पर cube, A is less than A पर क्यूब क्या लिख सकते हैं हम लोग? जैसे अगर कह दिया जाए वन बाई टू से बड़ा है क्या बच्चों टू पर क्यूब, अरे क्या हम लोग ऐसा भी लिख सकते हैं कि ए के प्लेस पे वन बाई टू है, one by two is greater than or equals to one by two पर क्यूब। अगर इसमें से एक भी ट्रू हो जाए, एक भी inequality is greater than or equals to, तो ये ट्रू माना जाएगा। लेकिन हम लोग देख रहे हैं कि दोनों होल्ड नहीं करेगा। वन बाई एट न तो बड़ा है न तो इक्वल है वन बाई टू के, इसका मतलब यह रिफ्लेक्सिव भी नहीं होगा। तो X R Y imply that Y X R X होना चाहिए, लेकिन ये तो इंप्लाई ही नहीं कर रहा है। क्यों? क्योंकि वन बाई टू से बड़ा तो होगा टू पर क्यूब, लेकिन कह दीजिए यहाँ पर भी ए, यहाँ पर भी ए रिप्लेस कर दें वन बाई टू और वन बाई टू पर क्यूब, तो क्या वन बाई टू से बड़ा हो जाएगा वन बाई एट? नहीं होगा। इसका मतलब ये रिफ्लेक्सिव रिलेशन नहीं होगा, कोई भी इनइक्वलिटी होल्ड नहीं कर रही है। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे फॉर ट्रांजिटिव रिलेशन। किसके लिए बच्चों? For transitive relation. Transitive relation, तो ट्रांजिटिव रिलेशन के लिए क्या लिखेंगे? X R Y and Y R Z imply that X R Z होना चाहिए। तो अगर कह दिया जाए यहाँ पे ए से बड़ा है बी पर क्यूब एंड बी से बड़ा है सी पर क्यूब, तो क्या हम लोग लिख सकते हैं ए से बड़ा होगा सी पर क्यूब? क्या ये करेक्ट होगा? देख लेते हैं हम लोग। तो ऐसा एग्जाम्पल लेते हैं जिससे कि एक गलत हो जाए। क्यों? क्योंकि हमें इसे गलत करना रहता है। अगर ये गलत नहीं हो पा रहा तो इसका मतलब सभी के लिए ट्रू होगा, और सभी के लिए ट्रू हो जाएगा तो अपने आप ट्रांजिटिव हो जाएगा। लेकिन अगर एक के लिए हम लोग यहाँ पर ए इक्वल्स टू कितना ले लेते हैं बच्चों, 26 ले ले। ऐसा जैसे हम लोग यहाँ पे थ्री एग्जाम्पल ले, यहाँ पे नंबर थ्री लेने वाले हैं तो थ्री पर थ्री ट्वेंटी सेवन होगा, ट्वेंटी सेवन से जस्ट एक कम नंबर ले लिया जाए ट्वेंटी सिक्स। क्या बच्चों ट्वेंटी सिक्स। तो हम लोग देख रहे हैं कि जो ट्वेंटी सेवन होगा वो ट्वेंटी थ्री, थ्री पर थ्री कितना होगा, ट्वेंटी सेवन होगा, ट्वेंटी सेवन ट्वेंटी सिक्स से बड़ा होगा। तो अगर हम यहाँ पे बी थ्री ले लें और उस थ्री पर थ्री करके देखते हैं ट्वेंटी सेवन है, तो उससे जस्ट एक कम ले लें एंड अगेन हम लोग यहाँ पे बी थ्री लिए हैं तो यहाँ पे टू पर थ्री लिख सकते हैं। तो क्या यहाँ पर ए से बड़ा हो जाएगा सी पर क्यूब? ट्वेंटी सिक्स से बड़ा हो पाएगा? टू पर थ्री नहीं हो पाएगा, not imply that. और भी एग्जाम्पल ले सकते हैं, अगर यहाँ पे फोर पर थ्री ले लें तो फोर पर थ्री क्या हो जाएगा बच्चों? सिक्सटी फोर, और सिक्सटी फोर से जस्ट एक कम ले लेते हैं सिक्सटी थ्री, सिक्सटी थ्री ले सकते हैं। अब एंड यहाँ पे फोर से बड़ा हो जाएगा थ्री पर थ्री, ट्वेंटी सेवन बड़ा हो जाएगा। लेकिन क्या हम लोग ए भी लिख सकते हैं कि इससे बड़ा हो जाएगा ए, सिक्सटी थ्री से क्या बड़ा होगा थ्री पर थ्री, नहीं हो पाएगा। और भी एग्जाम्पल ले सकते हैं। अभी यहाँ पे फाइव पर क्यूब लेंगे तो फाइव पर क्यूब वन ट्वेंटी फाइव होगा, वन ट्वेंटी फोर ले लेंगे। अगेन यहाँ पे कोई नंबर लेंगे तो छोटा है। इसका मतलब बहुत सारे नंबर्स के लिए, जैसे यहाँ पे ले लिया जाए फाइव पर क्यूब, तो यहाँ वन ट्वेंटी फोर ले लेते हैं क्योंकि वन ट्वेंटी फाइव होगा एंड। अब ये फाइव से बड़ा हो जाएगा, टू पर थ्री भी बड़ा है फाइव पर, तो क्या वन ट्वेंटी फोर से बड़ा हो जाएगा टू पर एट? नहीं हो पाएगा। Not imply कि वन ट्वेंटी फोर से बड़ा हो जाए टू पर थ्री। इसका मतलब बहुत सारे ऐसे एग्जाम्पल होंगे जिसमें इस इनइक्वलिटी को होल्ड नहीं करेगा, इसलिए यह ट्रांजिटिव भी नहीं होगा। इसका मतलब न तो सिमेट्रिक है, न तो रिफ्लेक्सिव है और न ही ट्रांजिटिव है, तीनों रिलेशन नहीं है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं कौन सा बच्चों, क्वेश्चन नंबर सिक्स। कौन सा? क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या गिवन है question number six? So that the relation R in the set A equals to given है one two three, given by R equals to R equals to one comma two and two comma one is symmetric but not reflexive और ट्रांजिटिव। क्या है बच्चों? सिमेट्रिक है लेकिन रिफ्लेक्सिव और ट्रांजिटिव नहीं है। तो फॉर सिमेट्रिक के लिए क्या लिखते हैं हम लोग, क्या लिखेंगे बच्चों? X R Y imply that Y R X. तो वन कामा टू अगर गिवन है तो यहाँ टू कामा वन भी तो गिवन है, वन कामा टू और टू कामा वन दोनों गिवन है। इसका मतलब ये X R Y imply that Y R X को सेटिस्फाइड कर रहा है, इसका मतलब ये सिमेट्रिक है। बी फॉर रिफ्लेक्सिव, क्या बच्चों? फॉर रिफ्लेक्सिव। तो हम लोग पहले ही पढ़ चुके हैं, अगर किसी रिलेशन को रिफ्लेक्सिव होना हो और वह वन टू थ्री पर डिफाइंड हो तो उस रिलेशन में वन वन टू टू और थ्री थ्री का होना नेसेसरी है। One one two two and three three का होना क्या है बच्चों? नेसेसरी है, बिलोंग्स टू are. क्या इनमें से कोई भी एलिमेंट इस रिलेशन में प्रेजेंट है? नहीं है। इनमें से कोई भी एलिमेंट जब इस रिलेशन में नहीं होगा तो कहेंगे not belongs to are.
रिलेशन से बिलोंग करना नहीं रहा है, इसलिए रिफ्लेक्सिव नहीं होगा। और फॉर ट्रांजिटिव रिलेशन क्या लिखेंगे बच्चों? For transitive relation, transitive relation के लिए लिखते हैं हम लोग X R Y and Y R Z imply that X R Z, X R Z. इसका मतलब जो one comma two and two comma one and two comma one imply that ये टू और टू इंटरमीडिएट हट जाएगा, वन कामा वन आना चाहिए। क्या आना चाहिए बच्चों? वन। क्या वन कामा वन इसमें प्रेजेंट है? One comma one not belongs to R, R से बिलोंग नहीं कर रहा है, इसलिए ट्रांजिटिव रिलेशन भी नहीं होगा। इसका मतलब न तो रिफ्लेक्सिव है, न तो सिमेट्रिक है और न ही ट्रांजिटिव है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन। कौन सा बच्चों? क्वेश्चन नंबर सेवन क्या गिवन है? क्वेश्चन नंबर सेवन गिवन है बच्चों, so that the relation R in the set A of all the book in the library of a college given by R equals to, R equals to given है बच्चों X Y such that X and Y have the same number of pages, X and Y have the same number of pages. तो इसका मतलब इनडायरेक्टली हमें गिवन है एक्स और वाई को पेज ही ले लेते हैं, कैपिटल एक्स और वाई को, R equals to X Y such that capital X equal to capital Y, जहां यह कैपिटल स्मॉल एक्स और वाई तो बुक्स है, लेकिन कैपिटल एक्स और कैपिटल वाई उनमें जो पेजेज है वे है। ये जूम कर लिया जाए, let capital where capital X solution में लिखते हैं where capital X capital Y number of pages, pages in small x and small y respectively. हम लोग अपनी तरफ से एज्यूम कर लिए हैं स्मॉल एक्स बुक में जो पेज होंगे वो कैपिटल एक्स होंगे और जो स्मॉल वाई बुक में पेज होंगे कैपिटल वाई होंगे, क्योंकि गिवन है कि दोनों बुक्स में नंबर ऑफ पेजेस सेम होंगे। क्या बच्चों नंबर, इसका मतलब X equal to Y given है। तो फॉर रिफ्लेक्सिव रिलेशन क्या लिखेंगे? फॉर रिफ्लेक्सिव रिलेशन क्या लिखेंगे बच्चों हम लोग? X R Y imply that X R X होना चाहिए, एक्स आर एक्स। तो कह दिए एक्स में और वाई में बुक को, ए, पेज बराबर होंगे, इसका मतलब एक्स इक्वल्स टू एक्स होगा।
स्मॉल एक्स और स्मॉल वाई बुक में पेज की नंबर इक्वल होने का मतलब एक्स और एक्स में तो ऑलवेज होगा, एक ही बुक में तो पेज का नंबर ऑलवेज सेम होगा। अगर एक्स और वाई दो बुकों में नंबर ऑफ पेज इक्वल है तो क्या एक्स और एक्स एक ही बुक में नंबर ऑफ पेज इक्वल नहीं होगा, ऑलवेज होगा। इसका मतलब ये रिफ्लेक्सिव होगा। बी फॉर सिमेट्रिक रिलेशन, किसके लिए बच्चों? फॉर सिमेट्रिक रिलेशन हम लोग जानते हैं क्या होता है, X R Y imply that Y R X. तो कहे number of page in X book equal to number of page in to Y book equals to number of page in Y book equal to number of page in X books, ये भी इक्वल होगा। क्यों? अगर एक्स इक्वल टू वाई तो वाई इक्वल टू एक्स तो लिख ही सकते हैं। इसका मतलब ये कौन सा रिलेशन होगा? सिमेट्रिक भी होगा। फॉर ट्रांजिटिव रिलेशन, किसके लिए बच्चों? For transitive relation. Transitive relation के लिए हम लोग क्या करेंगे, X R Y, X R Y and Y R Z imply that X R Z, X R Y and Y R Z equals to X R Z. तो अगर कह दिया जाए कि एक्स बुक में number of page Y book में नंबर ऑफ पेज के इक्वल है एंड वाई बुक में number of page Z book में नंबर ऑफ पेज के इक्वल है, तो क्या हम लोग एक्स इक्वल टू जेड नहीं लिख सकते हैं? लिख सकते हैं। X equal to Y and Y equal to Z, तो एक्स इक्वल टू जेड हम लोग लिख सकते हैं। इसका मतलब ये ट्रांजिटिव भी होगा। क्या होगा? ट्रांजिटिव। रिफ्लेक्सिव भी होगा, सिमेट्रिक भी होगा और ट्रांजिटिव भी होगा। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर एट। कौन से बच्चों? क्वेश्चन नंबर एट क्या गिवन है? नेक्स्ट हम लोग क्वेश्चन नंबर एट देखते हैं। कौन सा बच्चों? क्वेश्चन नंबर एट क्या गिवन है? कह रहे so that the relation R in the set A equals to, A equals to क्या गिवन है? One two three four five given by R equals to A B such that A minus B is even. A minus B is क्या है बच्चों? Even. Is an equivalence relation so that all the element of 135 are related to each other and all the element of 2 4 are related to each other but no element of, पहले हम लोग इसको इक्विवेलेंस रिलेशन प्रूव कर लेते हैं, उसके बाद आगे वाला जो क्वेश्चन गिवन है उसको पढ़ते हैं। सबसे पहले पोर्शन का पहला पार्ट क्या है बच्चों? इक्विवेलेंस रिलेशन। तो इक्विवेलेंस रिलेशन का मतलब क्या होता है? जो रिलेशन सिमेट्रिक भी हो, रिफ्लेक्सिव भी हो और ट्रांजिटिव भी हो, वो इक्विवेलेंस रिलेशन होता है। तो रिलेशन यहाँ पे कैसे डिफाइंड होगा? अगर ए पर डिफाइंड है, इसका मतलब ए क्रॉस ए से एलिमेंट लिए जाएँगे, ए क्रॉस ए से। तो ए क्या है? One two three four five cross one two three four five.
ए एलिमेंट इस सेट से लिया जाएगा और बी एलिमेंट इस सेट से, ए और बी। यहाँ पे कर A minus B is even, तो यहाँ से जब हम लोग आर लिखेंगे तो वन कामा वन ले सकते हैं क्योंकि जीरो इवन होता है, वन कामा वन। क्या वन कामा टू भी ले सकते हैं? नहीं, क्योंकि one minus two, one minus two one हो जाएगा जो कि ऑड है। वन कामा थ्री ले सकते हैं क्योंकि वन का वन माइनस थ्री क्या हो जाएगा, टू हो जाएगा। वन कामा फोर नहीं, लेकिन वन कामा क्या ले सकते हैं, फाइव, ये भी क्या होगा, इवन होगा। नेक्स्ट हम लोग टू कामा वन नहीं ले सकते लेकिन टू कामा टू लेंगे, टू कामा टू ले सकते हैं और टू कामा फोर ले सकते हैं। नेक्स्ट थ्री कामा वन ले सकते हैं, थ्री कामा वन एंड क्या लेंगे फिर three comma three and three comma five. Next क्या ले सकते हैं बच्चों, फोर कामा फोर ले सकते हैं, four comma two and four comma four, क्योंकि अभी इवन आएगा। Five comma one, five comma three, five comma five, five comma one subtract करेंगे तो इवन आएगा, फाइव कामा थ्री भी आएगा एंड फाइव कामा फाइव भी जीरो आएगा, इवन होगा। अब हम ये कह रहे हैं कि प्रूव कीजिए कि ये सिमेट्रिक रिलेशन है, तो for a equivalence, for symmetric relation क्या होगा बच्चों, for symmetric relation, symmetric relation का डिफाइन होने के लिए X R Y imply that Y R X होना चाहिए, X R Y imply that Y R X. तो क्या दिया जाए, वन कामा वन तो ऑलवेज होगा, वन कामा थ्री तो यहाँ पे थ्री कामा वन भी है, ये भी हो गया, वन कामा फाइव या, या, या वन कामा फाइव तो फाइव कामा वन भी हो गया, टू कामा टू तो ऑलवेज होगा, two comma four, two comma four तो ऑलवेज, फोर कामा टू भी हमें गिवन है, ये भी हो गया, थ्री कामा वन। अब इधर वाला तो सारा एलिमेंट हो, क्योंकि इधर वाले का ये सिमेट्रिक रिलेशन है, तो कह दिया जाए यहाँ पे ये सिमेट्रिक होगा। क्या होगा बच्चों, एक दो एलिमेंट लिख देंगे, one comma three imply that three comma one, next one comma five imply that five comma one, और इसे डॉट डॉट कर देंगे, सिमेट्रिक है। अब हम लोग क्वेश्चन नंबर नाइन से सोल्यूशन करते हैं। कहां से बच्चों, क्वेश्चन नंबर नाइन क्या गिवन है, so that each of the relation R in set A equals to, कोई रिलेशन है जो सेट ए में डिफाइंड है और सेट ए क्या गिवन है, X belongs to Z such that X is greater than or equal to X and less than or equals to twelve. इसका मतलब यहाँ पे जो ए होगा उसमें कितने एलिमेंट होंगे, जीरो वन टू थ्री ऐसे करते करते कहाँ तक, ट्वेल्व तक। यहाँ पे जेड एक्स जो होगा इंटीजर होगा, क्या होगा बच्चों, इंटीजर, और जीरो से लेकर कहाँ तक होगा, ट्वेल्व तक होगा। कहाँ तक होगा बच्चों, ट्वेल्व तक। अब हमें गिवन है कि गिवन बाय फर्स्ट, इसमें दो पार्ट गिवन है, पहले फर्स्ट पार्ट को देखते हैं। आर इक्वल्स टू गिवन है A B such that A minus B is a multiple of four, a multiple of four. A minus B क्या है बच्चों? मल्टीपल ऑफ फोर है। तो कह दीजिए यहाँ पे मॉड ए माइनस बी जो है मल्टीपल ऑफ फोर है, तो अगर हम लोग इसमें से रिलेशन लिखें आर इक्वल्स टू, तो बहुत सारे एलिमेंट्स आ जाएँगे। क्यों? क्योंकि रिलेशन तो ए क्रॉस ए पर डिफाइंड होगा, zero one two dot dot twelve, again zero one two और इसमें भी ट्वेल्व एलिमेंट आ जाएँगे। और A minus B multiple of four हो जाए, क्या हो जाए बच्चों? मल्टीपल ऑफ फोर हो जाए, तो इसमें कौन कौन से एलिमेंट आ जाएँगे? मल्टीपल ऑफ फोर का मतलब या तो फोर रहेगा, या तो एट रहेगा, या तो ट्वेल्व रहेगा। क्या रहेगा बच्चों? फोर आ सकता है, एट आ सकता है, ट्वेल्व आ सकता है, इनका डिफरेंस या जीरो आ सकता है। तो अगर हम लोग जीरो जीरो ले लें तो ये पॉसिबल है, क्योंकि जीरो सबका मल्टीपल होता है। नेक्स्ट, अगर तो अगर हम लोग ऐसे करेंगे तो ट्वेल्व एलिमेंट तो ऐसे आ जाएँगे, one comma one, two comma two, three comma three, बहुत ज़्यादा बड़ा रिलेशन बन जाएगा आर इक्वल्स टू। तो हम लोग इसे पूरे एलिमेंट न लिख करके डायरेक्ट हम लोग सिमेट्रिक रिलेशन का कंडीशन लिखते हैं। फॉर सिमेट्रिक रिलेशन, क्या बच्चों? फॉर सिमेट्रिक रिलेशन हम लोग क्या लिखते हैं? सिमेट्रिक रिलेशन क्या लिखेंगे? यक्स आर वाई, क्या बच्चों? X R Y imply that Y R X लिखेंगे। तो कह दिया जाए कि अगर ए माइनस बी अगर मल्टीपल है किसका बच्चों? फोर का, तो हम लोग यहाँ पे एज्यूम कर लेते हैं let A minus B equal to four x, four x assume कर लेते हैं, where x is whole number, zero one two three हो सकता है। यहाँ पे एक्स की वैल्यू क्या है? जीरो वन टू थ्री। कह रहा है कि यहाँ पे अगर A minus B equal to four x assume कर लिया जाए, तो अगर का A minus B equal to four x, क्या इंप्लाई दैट हम लोग B minus A equal to four x नहीं लिख सकते हैं? लिख सकते हैं, ए भी मल्टीपल ऑफ फोर होगा। और कह दिया जाए कि ए माइनस बी जो है मल्टीपल ऑफ फोर है, तो हम लोग mod A minus B equal to four x assume कर लेते हैं, वेयर एक्स की वैल्यू zero one two three four कुछ भी हो सकती है। तो अगर mod of A minus B, mod of A minus B four x होगा, तो बी माइनस ए भी तो फोर एक्स होगा, क्योंकि मॉड के भीतर अगर हम लोग बी माइनस या ए माइनस बी करेंगे तो सेम क्वांटिटी ऑब्टेन होगा। हेंस it is symmetric. क्या है बच्चों? सिमेट्रिक है। और हम लोग अब बी देखते हैं फॉर रिफ्लेक्सिव रिलेशन। किसके लिए बच्चों? Reflexive relation.
अगर हम लोग रिफ्लेक्सिव रिलेशन ले लें तो इसके लिए क्या होता है, X R Y imply that X R X, X R X. तो कह दीजिए A minus B equals to four X, multiple of four. तो क्या हम लोग ये नहीं लिख सकते ए माइनस ए दोनों प्लेस पे equal to zero, always multiple of four, multiple of four, ये फोर का मल्टीपल हो जाएगा। इसका मतलब ये कौन सा रिलेशन हो जाएगा बच्चों, रिफ्लेक्सिव ही होगा। अब हम लोग ट्रांजिटिव रिलेशन के लिए देखते हैं, किसके लिए बच्चों, ट्रांजिटिव के लिए। तो ट्रांजिटिव के लिए क्या करेंगे, for transitive relation, for transitive relation, transitive relation के लिए कंडीशन क्या होता है बच्चों, X R Y and Y R Z, Y R Z imply that X R Z, X R Y and Y R Z imply that X R Z. तो अगर कह दिया यहाँ पे एज्यूम कर लिया जाए A minus B equal to four X and B minus C equals to four Y, A minus B जो है वह फोर का मल्टीपल है, अगेन बी माइनस सी भी फोर का मल्टीपल है, तो क्या हम लोग ए नहीं लिख सकते ए माइनस सी भी क्या होगा, also multiple of four, also multiple of क्या बच्चों, फोर। जहां पे X Y Z zero one two three four कुछ भी हो सकता है। जैसे एज्यूम कर लिया जाए फोर माइनस एट, यहाँ पे ए की वैल्यू फोर, ए की वैल्यू कितना बच्चों फोर, बी की value eight equals to four आएगा, एंड बी की वैल्यू क्या एज्यूम की है फोर, बी की वैल्यू क्या है बच्चों फोर, सॉरी <coughs> यहाँ पर बी की वैल्यू कितना है A four minus eight equal to four, तो बी को हम लोग एट एज्यूम किए, eight minus sixteen equal to कितना हो जाएगा ट्वेल्व, एट। ए भी फोर का मल्टीपल, हम अपनी तरफ से कोई एग्जाम्पल ले लेते हैं, अगर ए फोर ले लिया जाए तो बी को ऐसा लेना पड़ेगा कि यहाँ पे फोर आए, एट आए, ट्वेल्व आए, तो बी को एट ले लिए, four minus eight equal to four, four का मल्टीपल है। बी को हम लोग एट लिए हैं तो यहाँ पे ऐसी वैल्यू ले कि यहाँ पे फोर आए, एट आए, सिक्सटीन आए, तो यहाँ पे क्या ले लिए सिक्सटीन, तो eight minus sixteen equal to क्या हो जाए बच्चों एट, तो ये भी तो फोर का मल्टीपल हो गया। इम्प्लाई that क्या हम लोग ए नहीं लिख सकते हैं four minus sixteen, A minus C, four minus sixteen क्या होगा बच्चों ट्वेल्व, ये भी किसका मल्टीपल है फोर का, इसका मतलब ये ट्रांजिटिव भी होगा, क्या होगा बच्चों ट्रांजिटिव भी होगा। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं इसका ही सेकेंड पार्ट, कौन सा बच्चों क्वेश्चन नंबर नाइन का सेकेंड पार्ट क्या गिवन है, इसका सेकेंड पार्ट हमें गिवन है R equals to क्या बच्चों, R equals to A B such that A equals to B, R equal to A B है और ए इक्वल टू क्या गिवन है बच्चों, बी गिवन है। तो कह दिया जाए कि ये सिमेट्रिक होगा कि नहीं, तो क्या लिखेंगे बच्चों, फॉर सिमेट्रिक रिलेशन। किसके लिए, फॉर सिमेट्रिक रिलेशन क्या लिखेंगे आप, सिमेट्रिक रिलेशन के लिए कंडीशन होता है X R Y imply that Y R X, X R Y imply that क्या होता है बच्चों, वाई आर एक्स। तो एक्स इसका मतलब ए इक्वल टू बी, तो क्या हम लोग बी इक्वल टू ए नहीं लिख देंगे, लिख सकते हैं। इसका मतलब ये सिमेट्रिक भी होगा। बी फॉर रिफ्लेक्सिव रिलेशन, किसके लिए बच्चों, रिफ्लेक्सिव रिलेशन के लिए क्या लिखेंगे हम लोग, for reflexive relation X R Y imply that X R X for all X, उस कंडीशन को फॉर ऑल एक्स या X R Y imply that X R X. इसका मतलब यहाँ पे अगर हम लोग mod X equals to, sorry क्या रिलेशन गिवन है हमें, ए इक्वल टू बी, तो एक्स इक्वल टू वाई अगर लिख सकते हैं तो क्या एक्स इक्वल टू एक्स नहीं लिख सकते हैं, ऑलवेज लिख सकते हैं। इसका मतलब ये रिफ्लेक्सिव भी होगा। क्या होगा बच्चों, रिफ्लेक्सिव। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं फॉर ट्रांजिटिव रिलेशन, किसके लिए, C for transitive relation. Transitive relation के लिए क्या होगा, ट्रांजिटिव रिलेशन के लिए होता है X R Y and Y R Z imply that X R Z, X R Y and Y R Z imply that X R Z. तो क्या करेंगे हम लोग, अगर A equals X equals to Y and क्यों रिलेशन में क्या गिवन है, ए इक्वल्स टू बी, तो वही एक्स इक्वल टू वाई, या ऐसे लिख सकते हैं A equals to B and B equals to क्या बच्चों, सी। तो अगर ए बी के इक्वल हो जाए और बी सी के इक्वल हो जाए तो क्या ए इक्वल टू सी नहीं लिख सकते हम लोग, लिख सकते हैं। इसका मतलब ये ट्रांजिटिव रिलेशन भी है। कौन सा बच्चों, ट्रांजिटिव रिलेशन भी है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर टेन। अब कह रहे इसके नीचे की is equivalence relation, कह रहे कि क्या इक्विवेलेंस रिलेशन होगा, इक्विवेलेंस रिलेशन होगा क्योंकि ये सिमेट्रिक भी है, रिफ्लेक्सिव भी है और ट्रांजिटिव भी है। अगर कोई रिलेशन एक ही साथ सिमेट्रिक, रिफ्लेक्सिव और ट्रांजिटिव हो जाए तो इक्विवेलेंस रिलेशन हो जाता है। इसका मतलब यह एक इक्विवेलेंस रिलेशन है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर टेन। कौन सा बच्चों, क्वेश्चन नंबर टेन।
क्वेश्चन नंबर टेन क्या गिवन है? करे give an example of a relation which is symmetric but neither reflexive not transitive. हमें ऐसा एग्जाम्पल देना है जो सिमेट्रिक तो हो लेकिन रिफ्लेक्सिव और ट्रांजिटिव नहीं। तो पहले हम लोग कोई सेट ले लेते हैं वन टू थ्री, तो जो रिलेशन डिफाइंड होंगे ए क्रॉस ए पर डिफाइंड होंगे, हेंस वन टू थ्री और क्रॉस किस पे डिफाइंड हो जाएगा बच्चों? वन टू थ्री पर। One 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 two one three, पहले क्या लिखेंगे बच्चों? One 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 two one three, उसके बाद two one two one two two and two three, two two and a two three. Next हम लोग क्या करेंगे बच्चों? Three one three two three three, three one three two and three three. यह ए क्रॉस ए के एलिमेंट्स हैं। अब कह रहे कि रिलेशन जो डिफाइंड है उसमें एक ऐसा रिलेशन लेना है जो सिमेट्रिक है लेकिन रिफ्लेक्सिव और ट्रांजिटिव नहीं है। तो आर वन इक्वल्स टू अगर हम लोग वन कामा टू ले लें एंड टू कामा वन ले लें तो यह क्या है बच्चों? सिमेट्रिक है। क्यों? क्योंकि one comma two imply that two comma one, तो ये सिमेट्रिक तो हो जाएगा लेकिन रिफ्लेक्सिव नहीं है। क्यों? क्योंकि रिफ्लेक्सिव होने के लिए आर वन में one one two two three three का होना नेसेसरी है, लेकिन उनमें से एक भी एलिमेंट प्रेजेंट नहीं है, इसलिए यह क्या है बच्चों? सिमेट्रिक। क्या ट्रांजिटिव होगा? नहीं होगा, क्योंकि one comma two and two comma one तो है, अब ये टू टू हट जाएगा लेकिन इसमें वन कामा वन नहीं है। क्या नहीं बच्चों? Not one comma one, symmetric, not reflexive and not reflexive and not transitive, not transitive, ये दोनों नहीं है, रिफ्लेक्सिव भी नहीं है और ट्रांजिटिव भी नहीं है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं इसका सेकेंड पार्ट कौन सा एग्जांपल लेना है बच्चों? ऐसा एग्जांपल लेना है जो क्या हो, transitive but neither reflexive nor symmetric. Transitive तो हो जाए, क्या हो जाए बच्चों? ट्रांजिटिव हो जाए लेकिन रिफ्लेक्सिव और सिमेट्रिक ना हो। तो क्या करते हैं यहां से आर टू इक्वल्स टू कोई एलिमेंट लेते हैं वन कामा टू, क्या बच्चों? वन कामा टू। अगर एक सिंगल एलिमेंट आ जाए तो यह ऑलवेज क्या होगा बच्चों? वन कामा ए ले लिया जाए और वन कामा थ्री ले लिया जाए।
वन कामा टू, तो वन कामा टू और वन कामा थ्री यह एक ट्रांजिटिव रिलेशन है लेकिन सिमेट्रिक नहीं है। क्यों सिमेट्रिक नहीं है? अगर वन कामा टू है तो सिमेट्रिक होने के लिए इसमें टू कामा वन भी होना चाहिए, जो कि नहीं है। सिमेट्रिक रिफ्लेक्सिव क्यों नहीं है? क्योंकि रिफ्लेक्सिव होने के लिए one one two two three three का होना नेसेसरी है, लेकिन वो इसमें प्रेजेंट नहीं है। नेक्स्ट अगर कह दिया जाए यहाँ पे कि ये ट्रांजिटिव के है, क्योंकि हम लोग ट्रांजिटिव के लिए कॉन्सेप्ट पढ़े हैं कि वन कामा टू अगर इसमें है तो जहां पे इसका एंड हो रहा है वहीं से इसको स्टार्ट होना चाहिए। अगर ऐसा पेयर नहीं बन रहा है तो हमें तीसरे को चेक करने की आवश्यकता नहीं, ट्रांजिटिव हो सकता है। सिमिलरली वन कामा थ्री है, जहां पे इसका एंड हो रहा है वहीं से एलिमेंट स्टार्ट होना चाहिए। थ्री पर एंड हो रहा है, वन से स्टार्ट हो रहा है, इसका मतलब इसका भी एक्स आर वाई तो है एंड why R Z नहीं है, एक्स आर वाई है लेकिन why R Z ये वाला एलिमेंट नहीं है, इसलिए यह ट्रांजिटिव भी नहीं होगा। सॉरी, ये ट्रांजिटिव होगा, क्योंकि अगर ये इसके साथ ये मिलेगा तब जाकर हम लोग अगला देखेंगे कि एक्स आर जेड ऑब्टेंड हो रहा है कि नहीं, लेकिन केवल यही मिले और ये न रहे तो ये ट्रांजिटिव होगा। तो ये एक ट्रांजिटिव रिलेशन है but not reflexive and symmetric. Transitive but not reflexive and, and symmetric, लेकिन रिफ्लेक्सिव और सिमेट्रिक नहीं है। रिफ्लेक्सिव और सिमेट्रिक क्या है बच्चों? नहीं है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं इसका थर्ड पार्ट क्या गिवन है बच्चों। इसका थर्ड पार्ट हमें गिवन है, आ, कौन सा एग्जाम्पल लेना है थर्ड में? लेना है कि reflexive and symmetric but not transitive. कह रहा है रिफ्लेक्सिव भी हो जाए सिमेट्रिक भी हो जाए लेकिन ट्रांजिटिव न होने पाए। तो क्या करेंगे बच्चों, अगर हमें इसमें रिफ्लेक्सिव बनाना है तो सबसे पहले कौन कौन सा एलिमेंट आ जाना चाहिए? One one two two and three three. One one two two three आ जाए तो ये रिफ्लेक्सिव हो गया। अब इसमें कुछ और एलिमेंट ऐसे ऐड करते हैं कि ये सिमेट्रिक तो हो जाए लेकिन ट्रांजिटिव ना होने पाए। तो अगर हम वन कामा टू और टू कामा वन भी ले लेते हैं तो देखते हैं कि ये ट्रांजिटिव होगा कि नहीं। तो वन कामा वन ट्रांजिटिव के लिए सभी एलिमेंट को चेक करेंगे, X R Y and Y R Z imply that X R Z होता है, इसका मतलब एक कामा एक है यहाँ पे, तो देखें कौन कौन सा एक से स्टार्ट हुआ है। And one comma two imply that one और वन रिमूव हो जाएगा, वन कामा टू बचेगा। तो one comma one and one comma two imply that one comma two present है इसमें। वन कामा वन केवल यही वन से स्टार्ट हुआ था, बाकी नहीं स्टार्ट है, छोड़ देंगे। अब two comma two, two comma two इसका एंड टू पे हुआ है, देखें कौन टू से स्टार्ट हो रहा है, एंड टू कामा वन, तो टू और टू समाप्त हो जाएगा, क्या बच जाएगा two comma one, two comma one इसमें प्रेजेंट है। अब नेक्स्ट है थ्री कामा थ्री, इसका इंड कहाँ पे हुआ है बच्चों? थ्री पर। तो देखें कौन सा एलिमेंट, अगर इसको चेक करना है तो क्या ये थ्री से स्टार्ट हुआ है? नहीं, ये भी नहीं हुआ, ये भी नहीं हुआ, तो ये ट्रांजिटिव में रह सकता है। वन कामा टू कहाँ पे इंड हुआ है? टू पर। देखेंगे कौन कौन सा टू से स्टार्ट हुआ है, तो क्या लिखेंगे? One comma two and two comma two, एक यह स्टार्ट हो रहा है। इंप्लाई that क्या लिखेंगे बच्चों? टू और टू रिमूव हो जाएगा, वन कामा टू हो जाएगा। वन कामा क्या हो जाएगा बच्चों? टू हो जाएगा। नेक्स्ट हम लोग क्या करेंगे? One comma two, one comma two and क्या ले लेंगे? या two comma one, two comma one, imply that यहां से हो जाएगा टू और टू रिमूव हो जाएगा, वन कामा वन भी इसमें प्रेजेंट है, तो इसके लिए भी ट्रू है। क्या इसके लिए ट्रू मिलेगा? इसके लिए भी देख लेते हैं। टू कामा वन या वन पे इंड हो रहा है, देखेंगे कौन कौन सा वन से स्टार्ट हो रहा है। वन से एक ही स्टार्ट हुआ, एक ही स्टार्ट हुआ है। And one comma one imply that क्या लिखेंगे बच्चों यहाँ से? वन वन हट जाएगा, टू कामा वन, तो टू कामा वन तो इसमें प्रेजेंट है, ये भी हो जाएगा two comma one and two comma two, two comma one and two comma two, imply that ये two comma one and one comma two, one one remove है, टू कामा टू भी इसमें प्रेजेंट है, इसका मतलब ये ट्रांजिटिव भी है। अब कुछ ऐसे एलिमेंट लेते हैं कि ट्रांजिटिव न होने पाए। क्या बच्चों? ट्रांजिटिव न होने पाए, तो कौन सा और एलिमेंट ले लिया जाए कि ट्रांजिटिव ना, तो इसमें से one two three four five element तो हम लोग ले ही चुके हैं, और एलिमेंट्स बढ़ा लेते हैं। कौन से बच्चों? One comma three and three comma one ले लेते हैं, या two comma three and three comma two. देखते हैं क्या ये ट्रांजिटिव होगा, चेक कर लेते हैं। तो अगर वन कामा वन तो इन दोनों को check, two comma two, two comma two और टू कामा थ्री, टू और टू हट जाएगा, टू कामा थ्री है, बाकी तो सब चेक किए थे हम लोग। इसको चेक करते हैं जरा, टू कामा थ्री, देखते हैं कौन थ्री से स्टार्ट हुआ है, थ्री कामा थ्री, तो थ्री थ्री हट जाएगा, टू कामा थ्री होना चाहिए जो कि है। इसको थ्री कामा टू को चेक करते हैं, थ्री कामा टू अगर ले लें यहाँ पे, तो ये कहाँ पे इंड हुआ है इसका बच्चों? टू पर। तो देखें कौन कौन सा टू से स्टार्ट हुआ है, टू से ये स्टार्ट हुआ है, टू से ये स्टार्ट हुआ है। तो अगर one comma two, three, sorry, three comma two and two comma two, imply that क्या हो जाएगा यहाँ पे, टू और टू रिमूव हो जाएगा, थ्री कामा टू जो कि इसमें है, थ्री कामा टू एंड क्या लिखेंगे बच्चों, टू कामा वन, तो टू और two remove, three comma one, क्या थ्री कामा वन कहीं इसमें दिखाई दे रहा है? Not imply that, इसका मतलब या रिफ्लेक्सिव हो गया इसकी वजह से, सिमेट्रिक हो गया one comma two, two comma one, two comma three और थ्री कामा टू की वजह से। लेकिन ट्रांजिटिव क्यों नहीं हो पा रहा है? क्योंकि या और या मिलने पर ये नहीं इसमें मिल पा रहा है, इसलिए सिमेट्रिक भी है, रिफ्लेक्सिव भी है, not transitive. Symmetric Reflexive but not transitive, but not transitive. इसका कॉन्सेप्ट हम लोग जब एकदम पहला लेक्चर लिए थे तभी हम लोग इस पढ़े हैं कि कैसे किसी सेट पे रिलेशन लिखा जाता है। आप लोग जाकर पीछे वीडियो देख सकते हैं, उसमें बताया गया कि रिलेशन कैसे लिखे जाते हैं। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं इसका फोर्थ पार्ट है reflexive and transitive but not symmetric. Reflexive भी हो जाए, ट्रांजिटिव भी हो जाए, बट not symmetric. क्या बच्चों? फोर्थ। तो इसका फोर्थ पार्ट कैसे लिखेंगे? आर रिफ्लेक्सिव भी हो जाए and transitive, reflexive and transitive but not reflexive and transitive but not symmetric, not symmetric हो। क्या बच्चों? Not symmetric हो। कौन सा रिलेशन लिखें? आर फोर इक्वल्स टू लिखेंगे। पहले तो रिफ्लेक्सिव बना लेते हैं। रिफ्लेक्सिव के लिए क्या क्या हो जाना चाहिए बच्चों? One one two two three three. Reflexive के लिए one one two two three three का होना कंपलसरी है। इसके बाद कह रहा है कि इसे ट्रांजिटिव भी होना, तो इस समय ट्रांजिटिव भी है, सिमेट्रिक भी है, लेकिन हम इसमें अगर वन कामा टू बढ़ा दें केवल, क्या बच्चों, तो देखते हैं ये रिफ्लेक्सिव तो है लेकिन देखते हैं ट्रांजिटिव है कि नहीं। तो वन कामा वन कहाँ पे एंड हुआ है? वन पे। तो देखें कौन वन से स्टार्ट, ए भी नहीं हुआ, ए भी नहीं, ए हो रहा है, एंड वन कामा टू। तो इसमें से जब वन और वन हट जाएगा तो वन कामा टू बचेगा। क्या बचेगा बच्चों? वन कामा टू, जो कि इंप्लाई कर रहे हैं टू कामा टू। अब ये टू पर एंड हो रहा है तो ये, ये कोई भी टू से नहीं, तो ये रिफ्लेक्सिव में, सॉरी ट्रांजिटिव में रह सकता है। थ्री कामा थ्री, थ्री पर इसका एंड हुआ है, कोई थ्री से start, one comma two, one comma two है एंड कौन टू से स्टार्ट हो रहा है? ये स्टार्ट हो रहा है। Two comma two imply that two और टू रिमूव हो जाएगा, वन कामा टू इसमें प्रेजेंट है। इसका मतलब ये ट्रांजिटिव है, रिफ्लेक्सिव भी है, सिमेट्रिक नहीं है। क्यों नहीं बच्चों? क्योंकि वन कामा टू तो है लेकिन सिमेट्रिक के लिए टू कामा वन भी होना चाहिए था इसमें, लेकिन ये not implies two comma one, one comma two है लेकिन टू कामा वन ना होने की वजह से यह क्या नहीं है बच्चों, सिमेट्रिक नहीं है। इसका मतलब ये रिफ्लेक्सिव ट्रांजिटिव तो है बट not symmetric. इसमें फिफ्थ एग्जांपल में पूछा है symmetric and transitive but not reflexive. Symmetric भी हो जाए, ट्रांजिटिव भी हो जाए, लेकिन रिफ्लेक्सिव ना हो। तो अगर हम लोग आर फाइव इक्वल्स टू कोई एग्जांपल ले लें, क्या होना चाहिए? सिमेट्रिक होना चाहिए प्लस ट्रांजिटिव होना चाहिए।
But not symmetric. But not बच्चों क्या होना चाहिए, सिमेट्रिक नहीं होना चाहिए, सॉरी रिफ्लेक्सिव नहीं होना चाहिए, रिफ्लेक्सिव नहीं होना चाहिए। तो कैसे हम लोग इसको फाइंड करेंगे कि एक रिलेशन सिमेट्रिक भी हो जाए, ट्रांजिटिव भी हो जाए, लेकिन वो, तो अगर हम लोग R five equals to one comma two and two comma one लिख दें, one comma two and two comma one and one comma one, तो क्या यह सिमेट्रिक और ट्रांजिटिव नहीं है? है, लेकिन क्या ये रिफ्लेक्सिव भी है? नहीं। देखते हैं, यह सिमेट्रिक है, वन कामा टू है तो टू कामा वन है, one comma two and two comma one होने पर इसमें वन कामा वन भी आ जा रहा है। क्या आ जा रहा है बच्चों? वन कामा वन। लेकिन अब ये तो ठीक है, देख टू कामा वन के लिए देख लेते हैं, टू कामा वन इसका एंड कहाँ पे हो रहा है? वन पे, तो इसमें एंड है वन कामा क्या ले लेते हैं? टू, वन और वन हट जाएगा तो टू कामा टू बच जाएगा। क्या बचा है बच्चों? टू कामा टू। तो इसमें अभी हमको टू कामा टू भी इंक्रीज करना पड़ेगा। क्या बच्चों? टू कामा टू भी इंक्रीज करना पड़ेगा। अब देखते हैं कि ये ट्रांजिटिव हुआ कि नहीं। क्या बच्चों? ट्रांजिटिव हुआ कि नहीं। तो one comma two and two comma two, two और टू हट जाएगा, वन कामा टू आना चाहिए जो कि है one comma two and two comma one, तो वन और वन है, ये वाला एलिमेंट चेक हो गया। अब इसको चेक करते हैं टू कामा वन या वन पे एंड हो रहा है, तो देखें कौन कौन सा वन से स्टार्ट हो रहा है। क्या बच्चों कौन कौन सा वन से स्टार्ट हो रहा है? तो इसमें ये भी स्टार्ट हो रहा है two comma one, one comma two, one one हट जाएगा, टू कामा टू है, two comma one and one comma one, one one हट जाएगा, two comma one, two comma one है, टू कामा वन अब नहीं चेक करेंगे क्योंकि अब कोई ऐसा एलिमेंट नहीं बचा है जिसमें स्टार्टिंग वन से हो। वन कामा वन, वन पे एंड हुआ है तो ये भी वन पे स्टार्ट हुआ है, तो one comma one, one comma two, one one हट जाएगा तो वन कामा टू प्रेजेंट है, वन कामा वन अब ये वन से स्टार्ट नहीं, ये भी नहीं है, इसको छोड़ देंगे, इसका मतलब ये भी ट्रू है। टू कामा टू ये कहाँ पे एंड हुआ है बच्चों? टू पर, तो देखेंगे कौन सा टू से स्टार्ट हो रहा है, ये two comma two and two comma one, two और टू एंड हो जाएगा, टू कामा वन बचना चाहिए जो कि प्रेजेंट है। इसका मतलब ये कौन सा रिलेशन होगा बच्चों? ट्रांजिटिव भी हो गया। तो ये सिमेट्रिक तो है ही है, ट्रांजिटिव भी है, लेकिन ये रिफ्लेक्सिव नहीं है, क्योंकि रिफ्लेक्सिव में वन वन टू टू के साथ साथ क्या आ जाना चाहिए बच्चों? थ्री थ्री भी आ जाना चाहिए था। क्या आ जाना चाहिए था? थ्री थ्री भी इसमें आ जाना चाहिए था। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर कौन सा बच्चों? इलेवन। कौन सा क्वेश्चन नंबर इलेवन क्या गिवन है, इसको भी देखते हैं एक बार। क्वेश्चन नंबर इलेवन गिवन है, So that the relation R in the set A of point in the plane given by R equals to R equals to PQ such that distance of point P from origin is same as distance of point Q from origin. मतलब ओरिजिन से OP equal to OQ दिया। सो शॉर्ट में लिख दे क्या बच्चों, OP equals to OQ दिया है, मतलब ओरिजिन से P का डिस्टेंस ओरिजिन से Q के डिस्टेंस के इक्विवेलेंट है। तो हमें क्या गिवन है, is an equivalence relation. कह रहे हैं कि यह एक इक्विवेलेंस रिलेशन होगा। फर्दर क्वेश्चन आगे बढ़ाए, लेकिन पहले इक्विवेलेंस रिलेशन देख लेते हैं। तो यहाँ पे ले लेते हैं एक्स एक्सिस, यहाँ पे ले लेते हैं वाई एक्सिस, और यहाँ पे गिवन है कोई पॉइंट P जो है ओरिजिन से उतनी ही डिस्टेंस पे जितना कि Q है। इसका मतलब OP OQ दोनों D के इक्वल होंगे, दोनों किसके इक्वल होंगे बच्चों, D के। तो for symmetric relation, for symmetric relation किस रिलेशन के लिए बच्चों, फॉर सिमेट्रिक रिलेशन अगर हम लोग लिखें तो क्या आएगा यहाँ पे, X R Y and Y R Z imply that, sorry X R Y imply that Y R X. तो अगर हम लोग लिख दें कि O P, O P equals to O Q, तो क्या हम लोग लिख नहीं सकते O Q equal to O P लिख सकते हैं? ओ क्यू इक्वल टू क्या लिख सकते हैं बच्चों, ओ पी। कह रहा है कि अगर हम लोग O P equal to O Q लिख दें तो O Q equal to O P भी लिख देंगे। इसका मतलब ये सिमेट्रिक रिलेशन है। नेक्स्ट हम लोग for reflexive relation, for reflexive relation, reflexive relation के लिए क्या लिखेंगे बच्चों, रिफ्लेक्सिव रिलेशन के लिए लिखेंगे कि O P X R Y imply that X R X, X R Y imply that X R X. इसका मतलब अगर O P equals to O Q है, ओ पी इक्वल्स टू क्या है, ओ क्यू है, तो हम लोग O P equal to O P लिख सकते हैं। ओ पी इक्वल टू क्या लिख सकते हैं, ओ पी। ये करेक्ट है, इसका मतलब ये रिफ्लेक्सिव भी हो जाएगा। क्या हो जाएगा बच्चों, रिफ्लेक्सिव। और for transitive relation, transitive, transitive relation के लिए क्या लिखते हैं बच्चों, X R Y and Y R Z imply that X R Z, X R Z. इसका मतलब ये हुआ O P equal to O Q, O P equals to O Q and O P equal to क्या आना चाहिए, O Q and O Q equal to O R, O Q equal to O R imply that अगर यह इसके इक्वल हो जाए या इसके इक्वल हो जाए तो क्या यह इसके इक्वल नहीं होगा, यह इसके इक्वल है और यह इसके इक्वल है तो यह इसके इक्वल हो जाएगा, वही है यहाँ पे। तो ये कौन सा रिलेशन हो जाएगा बच्चों, O P equal to O R भी लिख देंगे, इसका मतलब ये ट्रांजिटिव रिलेशन भी हो जाएगा। कौन सा रिलेशन हो जाएगा बच्चों, ट्रांजिटिव रिलेशन भी हो जाएगा।
तो यहाँ पे क्या लिख सकते हैं, imply that O P equals to O R लिख सकते हैं। ओ पी इक्वल टू क्या लिख सकते हैं बच्चों, ओ आर। इसका मतलब ट्रांजिटिव है। तो यह रिलेशन सिमेट्रिक भी है, रिफ्लेक्सिव भी है, ट्रांजिटिव भी है, इसलिए यह इक्विवेलेंस रिलेशन भी होगा। कौन सा रिलेशन होगा बच्चों, इक्विवेलेंस रिलेशन। अब हमें इसमें क्वेश्चन आगे थोड़ा सा बढ़ाए हैं, कह रहे further show that the set of all points related to a point P equal to not zero, zero comma zero is circle passing through P with origin as centre, with origin as centre. कह रहा है कि प्रूव कीजिए कि जो ये पॉइंट्स होंगे इनका जो लोकस होगा वह एक सर्किल को रिप्रेजेंट करेगा। क्या करेगा बच्चों, एक सर्किल को रिप्रेजेंट करेगा। बी वाले पोर्शन में हमसे पूछा है, यहाँ पे जो पॉइंट पी लिया है हमें, कह रहे कि ये एक्स कामा वाई ले लें, क्योंकि जीरो कामा जीरो नहीं लेना है, not equal to zero comma zero दिया है, और इसकी डिस्टेंस कांस्टेंट है। क्या है बच्चों, डी कांस्टेंट है। तो कह दीजिए O P equals to, O P equals to D, और यहाँ डिस्टेंस फार्मूला यूज कर दें, X one minus X two, ये ओरिजिन है zero comma zero, X one minus X two का whole square plus Y one minus Y two का whole square equals to D. अब कह दीजिए रूट में लिखेंगे X minus zero, X minus zero का whole square plus Y minus zero का होल स्क्वायर इक्वल्स टू क्या लिखेंगे D, hence X square plus Y square equals to D square हो जाएगा, स्क्वायर कर देंगे तो इसका मतलब यह एक सर्किल को रिप्रेजेंट करेगा। क्लास इलेवेंथ में हम लोग पढ़े कि सर्किल का इक्वेशन है, इसका सेंटर जीरो कामा जीरो पर है। कहाँ पर बच्चों, जीरो कामा जीरो पर है। इसका मतलब पी का जो लोकस होगा ये एक सर्किल को रिप्रेजेंट करे। क्यों? क्योंकि जितने भी पॉइंट है सब डी ही डिस्टेंस पे तो है, सब कितने डिस्टेंस पे बच्चों, डी डिस्टेंस। तो जब इन सभी पॉइंट्स को मिलाया जाएगा तो एक सर्किल को रिप्रेजेंट करेगा। किसको बच्चों, एक सर्किल को। अब हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। कौन सा बच्चों, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व क्या गिवन है, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व गिवन है बच्चों, so that the relation R defined in set A of all triangle T one T two such that T one is similar to T two. ये आर हमें गिवन है बच्चों, T one T two such that T one is similar to T two. ये लैंग्वेज में लिखा है, मैं सिंबल में लिख दे रहा, T one is similar to T two. कह रहा है कि इज इक्विवेलेंस रिलेशन, हमें कह रहा है कि प्रूव कीजिए कि यह एक इक्विवेलेंस रिलेशन होगा। कौन सा बच्चों, इक्विवेलेंस। तो कैसे हम लोग फॉर सिमेट्रिक रिलेशन, क्या बच्चों फॉर सिमेट्रिक रिलेशन क्या लिखेंगे, सिमेट्रिक रिलेशन के लिए होता है X R Y imply that Y R X. तो यहाँ पे अगर हम लोग दो ट्राइंगल ले लेते हैं, कौन कौन सा बच्चों, एक ट्राइंगल ले लेते हैं टी वन, दूसरा ट्राइंगल ले लेते हैं टी टू और तीसरा ट्राइंगल ले लेते हैं टी थ्री के, के ट्रांजिटिव में हमें टी थ्री भी चाहिए। क्या चाहिए बच्चों? टी थ्री भी। तो यहाँ पे क्या गिवन है? T one is A T one हो जाए X R Y Y R, T one is similar to T two. T one जो है, टी वन क्या है बच्चों? टी टू के सिमिलर है, तो क्या हम लोग ऐसा नहीं लिख सकते T two is similar to T one, T two is similar to T one, या एक्स है टी वन, या आर रिलेशन सिमिलरिटी का रिलेशन है, और वाई क्या है टी टू है। तो अगर टी वन टी टू के सिमिलर है, टी टू टी वन के भी सिमिलर होगा, इसका मतलब ये क्या है बच्चों? सिमेट्रिक है। बी फॉर रिफ्लेक्सिव रिलेशन, किसके लिए बच्चों? रिफ्लेक्सिव रिलेशन के लिए हम लोग क्या जानते हैं? X R Y imply that X R X. इसका मत, मतलब ये हुआ कि टी वन जो है सिमिलर है टी टू के, टी वन टी टू के सिमिलर है, तो क्या टी वन अपने के ही सिमिलर नहीं होगा, ऑलवेज होगा? टी वन तो ऑलवेज टी वन के सिमिलर होगा, इसका मतलब ये रिफ्लेक्सिव भी हो गया। क्या हो गया बच्चों? Reflexive. And for transitive relation, for transitive relation किसके लिए बच्चों? ट्रांजिटिव रिलेशन के लिए क्या लिखेंगे? कहा दिया जाए X R Y and Y R Z, यहां पर देख लेते हैं ट्रांजिटिव के लिए क्या लिखेंगे बच्चों? For transitive relation. Transitive relation के लिए हम लोग कंडीशन क्या जानते हैं? X R Y and Y R Z imply that X R Z, क्या आ जाए बच्चों? एक्स आर जेड हो जाएगा। इसका मतलब अगर हम लोग यहाँ पे ट्राइंगल लिए थे, कौन सा बच्चों? टी वन, यहाँ पे क्या था? टी टू, यहाँ पे क्या था? T three, T one T two और टी थ्री। तो यहाँ पे दिए टी वन टी टू के सिमिलर है, T one is similar to T two and T two is similar to T three, T two is similar to T three imply that ये भी लिख सकते हैं टी वन जो होगा टी वन जो होगा टी थ्री के similar, T one is similar to T three, T one is similar to T two, T two is similar to T three, इसका मतलब टी वन टी थ्री के क्या हो जाएगा बच्चों? सिमिलर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? सिमिलर हो जाएगा। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, इसी में आगे क्वेश्चन बढ़ाया है, करे consider three right angle triangle T one T two T one with side three four and five, three four and five, तीन ट्राइंगल। अब नेक्स्ट हमें इसी में सेकेंड पार्ट क्वेश्चन गिवन है कि तीन ट्राइंगल एज्यूम करने हैं। कौन कौन से बच्चों? पहला दिया है टी वन, ए है टी वन, इसके साइड है फोर थ्री एंड फाइव। दूसरा ट्राइंगल क्या गिवन है बच्चों? T two with side five twelve and thirteen.
Twelve, five and thirteen, ये टी टू है। नेक्स्ट हमें कौन सा गिवन है बच्चों? T three with side six, eight and ten, six, eight and ten, ये है T three. T one, T two और टी थ्री तीन ट्रायंगल को रिलेशन किसका गिवन है बच्चों? सिमिलरिटी का। इसका मतलब इन तीनों में कौन सिमिलर होंगे? तो हम जानते हैं सिमिलर साइड के, सिमिलर ट्रायंगल के साइड का रेशियो सेम होता है। तो जरा देखते हैं three upon five equals to four upon twelve, क्या दोनों इक्वल होंगे? थ्री अपान फाइव इक्वल, ये नॉन इक्वल होंगे। इसका मतलब टी वन टी टू तो रिलेटेड नहीं है सिमिलरिटी से, टी वन और टी टू रिलेटेड नहीं है। Again T one and T three for T one and T two, T one और टी टू के लिए देख लेते हैं पहले, उसके बाद किसके लिए देखते हैं? For T one and T three, T one and T three के लिए देखेंगे तो three upon six equals to four upon eight equals to five upon ten. ये रिलेटेड है क्योंकि ये सभी one by two, one by two, one by two होगा, तो ये रिलेटेड नहीं लेकिन ये रिलेटेड है। Next T two and T three देख लेते हैं for T two and T three, तो T two and T three देखेंगे तो five upon six equals to not twelve upon eight, इसका मतलब ये भी रिलेटेड नहीं, तो कह दिया जाए कि hence T one and T three, T one and T three are related, are related, related होने का मतलब सिमिलरिटी से क्या है बच्चों, रिलेटेड है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन। कौन सा बच्चों? क्वेश्चन नंबर थर्टीन क्या गिवन है? क्वेश्चन नंबर थर्टीन गिवन है so that the relation R defined in the set A of all polygons R equals to P1, R equals to P1 P2 such that P1 P2 such that क्या गिवन है बच्चों? P1 and P2 have same number of sides. P1 और P2 के साइड क्या है? सेम है। तो let sides are represented by, represented by X, Y and Z, X, Y and Z, X, Y, Z द्वारा। तो यहाँ पे दिया है कि X equals to Y, X equal to क्या है बच्चों? या P1 और P2 के द्वारा ये रिप्रेजेंट कर दिया जाए। कह रहे कि P1 P2 के द्वारा ये represent, P1 P2 and P3, number of side, let number of side, let Number of side represented by P one P two and P three. P one P two P three के द्वारा तो यहाँ पर रिलेशन हमें किया है दो पॉलीगॉन पी वन और पी टू में नंबर ऑफ साइड क्या है बच्चों, इक्वल है। ये स्मॉल पी वन पी टू ले लेते हैं, क्या लेते हैं बच्चों, P one P two and P three. Sides को ऐसे रिप्रेजेंट किया जा रहा है। तो रिलेशन दिया है R equal to P one P two such that P one equal to P two. Hence ये लिखा है कि number of side in polygon P one equal to number of side in polygon P two. तो उतना बड़ा लैंग्वेज ना लिखकर इसे सिंबल के रूप में एक ही बार लिख लेते हैं। तो क्या लिखेंगे बच्चों, मान लीजिए कोई पॉलीगॉन है, पॉलीगॉन का मतलब ट्रायंगल भी हो सकता है, क्वाड्रिलेटरल भी हो सकता है, पेंटागोनल भी हो सकता है, हेक्सागोनल भी हो सकता है। तो फॉर सिमेट्रिक रिलेशन क्या लिखेंगे बच्चों, फॉर सिमेट्रिक रिलेशन क्या लिखेंगे हम लोग, सिमेट्रिक।